हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में और राखी स्पेशल पे आज मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही मज़ेदार स्वीट शेयर करना चाहती हूँ। तो आज मैं बनाऊँगी चंद्रकला, जो कि हलवाई बहुत ही अच्छे से बनाते हैं, स्पेशली रक्षाबंधन के टाइम पे बहुत ही मिलता है। तो मैंने कोशिश की है अच्छे से अच्छा बनाने के लिए, तो चलिए बनाते हैं इसे। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए मैंने पैन में दो चम्मच भर के मैंने घी डाल दिए हैं और यहाँ पे मैंने फोर टेबल स्पून मैंने ले लिए हैं सूजी। अब सूजी को हम यहाँ पे घी में अच्छी तरह से भूनेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो सूजी डाल दिया है घी में और गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और सूजी को अच्छी तरह से हम चला चला के यहाँ पे ब्राउन होने तक इसको भूनेंगे। तो देखिए सूजी जो है अब थोड़ा सा इसका जो कलर है हल्का ब्राउन होने लगा है। तो इसमें हम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पे देखिए काजू ले लिए हैं। तो चार काजू जिसे मैंने छोटे छोटे कट कर लिए हैं, थोड़े मैंने किशमिश ले लिए हैं, चार बादाम कट कर लिए हैं और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे नारियल को घीस लिए हैं। और यहाँ पे चार मैंने लिए हैं छोटे वाले इलायची जिसका पाउडर तैयार कर लिया है। तब यहाँ पे हम ये देखिए ड्राई फ्रूट्स को बारी बारी से सूजी में डाल देंगे और यहाँ पे इलायची पाउडर को हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, तो साइड में रख लेते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम मिला के अच्छी तरह से एकदम लो फ्लेम पे हम इनको भूनेंगे। तो हल्का सा कलर चेंज होना चाहिए सारी चीज़ों का। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने खोआ ले लिया है। तो खोआ मैंने यहाँ पे लिया है पचास ग्राम और इसको देखिए फोड़ के मैं इसमें डाल दूँगी और इसको भी एकदम लो फ्लेम पे अच्छी तरह से चला चला के इसको मेल्ट करना है इन सभी चीज़ों के साथ। तो खोए को हमें अच्छी तरह से यहाँ पे इस तरह से दबा दबा के मेल्ट कर देना है। और यहाँ पे मैंने लिया है फाइव टेबल स्पून मैंने ले लिया है शुगर, चीनी ले लिया है मैंने, इसको भी हम डाल देंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पे पीसा हुआ चीनी भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने खड़े ही चीनी इसमें डाल दिए हैं। अब गैस ऑफ कर देंगे और सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से चला चला के मिक्स कर लेंगे। और जो खोआ थोड़ा बड़ा है उसको हम फोड़ फोड़ के इसमें दबा देंगे ताकि उसके बूरे बन जाएं अच्छी तरह से। तो ये देखिए ये हमारा रेडी है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। लास्ट में हमें इलायची पाउडर डाल देना है और फिर से हम इलायची पाउडर को भी चला के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अभी फीलिंग हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही मज़ेदार बना है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए साइड में रख लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने एक थाली ले लिया है और एक भर के मैंने यहाँ पे कटोरी मैंने ले लिए हैं मैदा। तो अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं इस स्वीट को तो ज़्यादा मैदा ले लें, मैं थोड़ा ही बना रही हूँ इसलिए एक कटोरी मैंने ली है। एक चम्मच यहाँ छोटे चम्मच से भर के मैंने लिया है बेकिंग पाउडर और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे देखिए मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है। अगर आप घी पसंद करते हैं तो घी भी यहाँ पे आप डाल सकते हैं। अब इन तीनों चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो अभी तीनों चीज़ों को मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी यहाँ पे डाल के और इसको अच्छी तरह से गूँथेंगे। तो जैसा हम रोटी के लिए डो तैयार करते हैं वैसे ही यहाँ पे इसका भी हमें डो तैयार करना है। तो अच्छी तरह से मसल मसल के हम इसको यहाँ पे डो को तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए परफेक्ट एकदम मैंने यहाँ पे डो तैयार कर लिया है, आटा हमारा गूंथ चुका है। अब इसको रेस्ट के लिए हम 10 मिनट के लिए रख देंगे तो ढक के मैंने 10 मिनट के लिए इसको साइड में रख दूँगी। अब यहाँ पे देखिए 10 मिनट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं तो यहाँ पे मैंने चौका ले लिया है और ये देखिए मैदा भी ले लिया है डो मैंने। और ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया, मुलायम हो गया है और इससे बहुत ही अच्छे स्वीट बनेगी। तो देखिए दो भाग इसमें से कर लेंगे और उसके बाद गोली के आकार का, जैसे छोटी छोटी गोलियाँ होती हैं, उतना छोटा छोटा हमें यहाँ पे लोई कट करना है। ये देखिए इस तरह से बहुत मतलब गोली के शेप का ही हमें छोटा छोटा लोई कट करके रख लेना है। तो ये देखिए तैयार हो गया। अब हथेलियों की मदद से हम इसको इस तरह से दबा दबा के छोटा छोटा लोई तैयार कर देंगे और हथेलियों से ही इस तरह से हम फैला देंगे। तो अगर आपको हथेलियों से फैलाने नहीं आ रहा है तो आप बेलन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमें छोटा छोटा और मोटा पूड़ी तैयार करना है। तो बेलन से भी अगर आप बेल रहे हैं तो मोटा ही पूड़ी आपको बेलें और छोटा छोटा बेलें। तो ये देखिए उंगलियों की मदद से मैंने इसको बड़ा कर दिया है। और फिर से दूसरा वाला भी ये देखिए हथेलियों से इस तरह से दबा के और उंगलियों से दबा के हम दूसरा जो फ़र्स्ट वाला हमने बनाया है पूड़ी, उसी के बराबर में दूसरे वाले को भी हम कर देंगे। तो दोनों हमने बराबर यहाँ पे देखिए बड़ा कर लिए हैं। अब इसके बाद जो फीलिंग है, इसमें हमें भरना है। तो थोड़ा सा फीलिंग ले लेंगे, एक चम्मच के बराबर हम यहाँ पे फीलिंग ले लेंगे। और इसके चारों तरफ़ से सबसे पहले हमें क्या करना है, पानी लगाना है। पानी लगा देंगे जिससे कि दोनों जो पूड़ियाँ हैं एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से चिपक जाएँगी। अब ये दूसरा वाला जो है इसके ऊपर रख लेना है और ये देखिए आराम आराम से हमें इस तरह से दबा देना है चारों तरफ़ से, ताकि जो अंदर फीलिंग भरी है वो बाहर बिल्कुल भी ना निकले। अब आप इस पूड़ी को अपने मन चाहे अनुसार जैसा भी आपको पसंद हो वैसा शेप दे सकते हैं। तो देखिए चारों तरफ़ से मैंने अच्छी तरह से दबा दिए हैं। अब इस तरह से मोड़ मोड़ के हम यहाँ पे डिज़ाइन तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है और ये जो स्वीट है बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, तो आप ज़रूर से ट्राई करें और इस रक्षाबंधन बनाएँ और अपने खाएँ, अपने भाइयों को और अपने घर के सभी लोगों को खिलाएँ। ये देखिए इस तरह से फोल्ड कर करके हम ये देखिए तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है। आप अगर आपको इस तरह से नहीं आता है तो आप अलग शेप में भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। अपने मनचाहे अनुसार डिज़ाइन इसमें आप तैयार कर सकते हैं।
तो इस तरह से देखिए मैंने चारों तरफ से फोल्ड करके और ये देखिए बढ़िया सा शेप दे दिया है मैंने। कितना सुंदर लग रहा है डिज़ाइन। इसी तरह से आप और भी ढेर सारा बना लें। ये देखिए बनके परफेक्ट एकदम बन गया है। इसको हम एक प्लेट में रख के साइड में रख लेंगे। फिर से छोटे छोटे दो लोइयाँ ले लेंगे और फिर से ये देखिए पूड़ी तैयार करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अगर आप हथेलियों से नहीं बना सकते तो आप बेलन का इस्तेमाल कर सके, तो मैं बेलन से भी आपको बनाना बता देती हूँ। ये देखिए बस लोई थोड़ा सा ध्यान रखना है, मोटा ही रहे और छोटा छोटा पूड़ी हमें यहाँ पे बेल लेना है। तो दोनों पूड़ियों को मैंने बेलन से यहाँ पे बेल दिए हैं। अब चारों तरफ से देखिए एक पूड़ी पे पानी लगा देना है और फिर थोड़ा सा हम इसमें बीच में फीलिंग रख देंगे। ये देखिए इस तरह से बीच में रखना है ताकि साइड साइड में ना रहे, नहीं तो बाद में क्या होता है दोनों पूड़ियों को चिपकाने के बाद निकल खुल भी जाएगा, तो इसीलिए बीच में रखें, साइड में बिल्कुल भी ना लगे। अब ये देखिए इस तरह से हम चारों तरफ से आराम आराम से दबा देंगे ताकि दोनों पूड़ियाँ एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से चिपक जाए। और उसके बाद अब देखिए फिर से हम अलग-अलग शेप में, जैसे मैंने आपको बताया कि आप अलग-अलग शेप में बना सकते हैं, तो इस तरह से पहले हम पानी लगा के थोड़ा सा दबा देंगे पूड़ियों को और फिर से हम ये देखिए इस तरह से बड़ा-बड़ा यहाँ पे हम पूड़ियों को फोल्ड कर करके और बड़ा-बड़ा डिज़ाइन तैयार कर लेंगे। इसके पहले जो मैंने बनाए थे वो छोटे-छोटे बनाए थे, लेकिन सेकंड वाले में मैं देखिए थोड़ा बड़ा-बड़ा बना रही हूँ। तो इसी तरह से आप भी अलग-अलग तरीके से इसको बना सकते हैं, अलग-अलग शेप दे सकते हैं। तो ये देखिए ये भी हमारा बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से मैं अलग-अलग डिज़ाइन का ये देखिए यहाँ पे बना के रख ली हूँ। ये देखिए ये थोड़ा सा अलग शेप दे दिया, बाकी ये तीनों थोड़े सेम हैं लेकिन थोड़े थोड़े से साइड वाला जो डिज़ाइन है वो थोड़ा बड़ा है। अब यहाँ पे देखिए गैस पे हमारा तेल जो है गर्म हो चुका है। अब एक एक करके हम इसमें चंद्रकला को डालेंगे। ये देखिए कितना सुंदर बन के आ रहा है, बहुत ही परफेक्ट बन के आया है। अब आप देखिए तेल में डालने पे ये कितना अच्छी तरह से ये फूलेगा। तो बेकिंग सोडे की वजह से ये बहुत ही अच्छी तरह से फूलेगा। तो एक एक करके हम कढ़ाई में इस तरह से डाल देंगे और गैस का फ्लेम हम एकदम यहाँ पे लो कर देंगे, क्योंकि अगर गैस का फ्लेम ज़्यादा हाई रहेगा तो ये तुरंत मतलब ब्राउन हो जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा, इसलिए फ्लेम जो है एकदम हम लो रखेंगे और लो फ्लेम पे ही हम इसको दोनों तरफ से पलट पलट के अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे।
तो इसे हम लो फ्लेम पे यहाँ पे दो मिनट के लिए एक ही तरफ़ फ्राई करेंगे और दो मिनट के बाद ये देखिए इस तरह से आराम आराम से हमें दूसरी तरफ़ इसको पलटना है। तो आप देख सकते हैं कि एक तरफ़ जो हल्का ब्राउन हो चुका है, सिक गया है। तो सारे यहाँ पे चंद्रकला को हम इस तरह से आराम आराम से पलट देंगे। ये देखिए कितने फूले फूले से यहाँ पे ये बन के आए हैं। तेल में डालते ही बहुत ही एकदम मतलब बहुत ही अच्छी तरह से ये फूल गया है, एकदम परफेक्ट बना है। और दूसरी तरफ़ भी हम लो फ्लेम पे इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो दोनों तरफ़ से हमें पलट पलट के इसको फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से दोनों तरफ़ से बहुत ही करारे जो हैं यहाँ पे फ्राई हो गए हैं। पलट पलट के मैंने दोनों तरफ़ से हल्का गोल्डन ब्राउन मैंने कर दिए हैं। ध्यान रखना है, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है। तो अभी यहाँ पे ये देखिए सारे ब्राउन हो गए हैं। उसके बाद हम इसको अलग से प्लेट में निकाल के साइड में रख लेंगे। तो यहाँ पे सारे चंद्रकला फ्राई हो चुके हैं और अब बारी आती है इनको चाशनी में डुबोने की, तभी इसका असली मज़ा आएगा। तो यहाँ पे देखिए एक बर्तन ले लिया है मैंने और इसमें एक कप भर के मैंने चीनी डाल दी यानी शुगर डाल दिए हैं। अब एक कप से थोड़ा सा कम यहाँ पे हम डाल देंगे पानी। चाशनी तैयार करेंगे। उसके बाद गैस का जो फ्लेम है हाई रखेंगे। और जैसे चीनी घुल जाएगी हम गैस का फ्लेम मीडियम रख के और इसको पाँच मिनट तक अच्छी तरह से हम इस चाशनी को उबालेंगे। तो अभी देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, चाशनी जो है अच्छी तरह से हमारी उबल चुकी है, यानी कि चाशनी बनके तैयार है। अब इसके बाद हम एक एक चंद्रकला लेंगे और इस चाशनी में डुबोएँगे। ये देखिए इस तरह से डुबोना है ताकि इसमें अच्छी तरह से जो हमने यहाँ पे चाशनी बनाया है इसमें भर जाए और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगे। इस तरह से दोनों तरफ़ पलट पलट के हमें इसमें ये देखिए चाशनी में इसको डुबो देना है अच्छी तरह से और बहुत ज़्यादा देर तक हमें बिल्कुल भी इसको रखना नहीं है चाशनी में, कम से कम पाँच मिनट रखना है, तुरंत निकाल लेना है। तो ये देखिए हमारी चंद्रकला बनके हो गई है रेडी। पाँच मिनट के बाद मैंने निकाल लिए थे। ये गर्मा गर्म चंद्रकला बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं, बहुत ही मज़ेदार है। अगर आप चाहें तो बिना सूजी का ही खोए का भी बना सकते हैं। कैसी लगी वीडियो आप ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद हो तो लाइक शेयर करें एंड चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।